नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel competition boss पर। मैं हूं Nitesh. दोस्तों, उत्तर प्रदेश में टीजीटी पीजीटी भर्ती को लेकर के काफ़ी हलचल है और मे बी इस वीक या नेक्स्ट वीक इसके आवेदन आने की संभावना है, ऐसा बार बार चर्चित हो रहा है और ऐसी बार बार चीज़ें सामने आ रही हैं। लेकिन उतना ही ज़्यादा इस एग्जाम को लेकर के या इस भर्ती को लेकर के क्यूरियोसिटी है कि इसमें जो परिवर्तन होने वाले हैं वो क्या क्या हैं, इसकी क्वालिफिकेशन या एलिजिबिलिटी है वो सब क्या है। तो इस वीडियो में इसी बात पर चर्चा करेंगे और साथ साथ देखेंगे 2016 में क्या था और उस हिसाब से इस बार क्या चेंजेस हैं, क्योंकि इस चीज़ को समझे बिना अगर आप इस एग्जाम में बैठते हैं या इसके फॉर्म फिल करते हैं तो बड़ी परेशानी आपके लिए हो सकती है। इसीलिए इसी चीज़ पर यह वीडियो हम फोकस कर रहे हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करने में कंजूसी नहीं करनी है, बेल आइकन भी दबा लेना ताकि आपको मेरे यूजफुल वीडियोज़ के लिंक लगातार मिलते रहें। लेकिन इससे पहले देख लेते हैं हम एक इंपॉर्टेंट चीज। अगर आप एसएससी सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं तो फ्री मॉक टेस्ट ले सकते हैं। अनअकैडमी की ओर से आपको ये अवेलेबल करवाया जा रहा है। 26, 27 और 28 अक्टूबर इसके डेट्स हैं। अभी आपके पास टाइम है, इसमें आप फ्री एनरोल करें। लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको अवेलेबल करवा दिया। और Score booster एक तरीके का ये, आप Score booster सीरीज को यूज़ करके अपना स्कोर बूस्ट कर सकते हैं और अपनी तैयारी को चेक भी कर सकते हैं कि आपकी तैयारी किस लेवल पर कंप्लीट हो चुकी है। तो सबसे पहले ये देख लेते हैं कि जो टीजीटी भर्ती है और पीजीटी भर्ती है, इसमें दोनों में डिफरेंस किस चीज़ का आने वाला है 2016 से अगर तुलना करें तो। तो इसमें एक चीज़ जो सबसे बड़ी क्यूरियोसिटी है वो है इनके पदों की संख्या को लेकर के, कि बार बार एक सवाल आ रहा है कि सर टीजीटी में इस सब्जेक्ट की भर्ती भी निकलेगी क्या, इसकी निकलेगी कि नहीं निकलेगी, बायोलॉजी की भर्ती आएगी नहीं आएगी, केमिस्ट्री की आएगी नहीं आएगी, संस्कृत की भर्ती होगी नहीं होगी। एक तो इस तरीके की चीज़, और ये का ये सवाल जो है वो पीजीटी वाले भी कर रहे हैं। तो लास्ट टाइम जो टीजीटी पीजीटी भर्ती आई थी उसमें हम सब्जेक्ट की लिस्ट देखें तो 22 तो आपके टीजीटी के वो थे सब्जेक्ट और करीब 26 आपके पास टीजीटी के सब्जेक्ट थे। इस तरीके से अलग अलग हैं, 26 पीजीटी के और 22 टीजीटी के। तो ये सब्जेक्ट थे जिनमें भर्ती हुई थी। इनकी लिस्ट मैं आपको दे रहा हूँ वीडियो के लिंक में डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से देख लेना, क्योंकि वरना इनकी लिस्ट पढ़ने में काफ़ी टाइम लग जाएगा। तो वो इशू नहीं है, करीब करीब सभी सब्जेक्ट हैं, मैं आपको क्लियर कर दूँ टीजीटी और पीजीटी में इस बार भी भर्ती में, ठीक है। दूसरा आता है इसका जो वेटेज है उसको लेकर के, तो इस बार टीजीटी में वेटेज हटा रहे हैं, ऐसा बार बार सुनने में आ रहा है, ठीक है। तो टीजीटी में अगर वेटेज हटा रहे हैं तो क्या क्या लॉस हो रहा है या क्या क्या बेनिफिट उससे थे आपको वो बता देता हूँ। तो लास्ट टाइम जब 2016 में भर्ती हुई थी तो आपको रिटर्न जो था वो 85% उसका वेटेज था, ठीक है, और पीएचडी का आपके 2% था, और एमएड और बीएड का देखें तो एमएड का 2% वेटेज था और बीएड का 1% वेटेज था। यानी कि इसका मतलब क्या हुआ आप समझिए सीधा सीधा। मान लीजिए कोई बंदा अगर पीएचडी है और वो टीजीटी में अप्लाई कर रहा है तो 2% उसको ज़्यादा नंबर मिलने वाले थे।
इसी प्रकार एमएड का उसको बेनिफिट मिलने वाला था टू परसेंट। बीएड का तो करीब करीब सभी को इक्वल था, क्योंकि बीएड तो सभी होने जरूरी है, इसकी योग्यता में ये प्राइमोफेसी जरूरत है। तो बीएड का बेनिफिट एक परसेंट था, वो सभी को मिलने वाला था। तो ये चीज़ थी। तो अब आपको ना तो पीजी ना तो पीएचडी का बेनिफिट मिलने वाला है इसमें, ना ही आपके एमएड का मिलने वाला है। तो अगर आप आपने पीएचडी नहीं किया हुआ, एमएड नहीं किया हुआ, तो आप बीएड के इक्वल ही हैं, ठीक है ना। और अगर आपने किया हुआ है तो भी आप उसके इक्वल हैं। तो ये बात क्लियर हो जाएगी आपको यहाँ पे। फिर बात आती है इंटरव्यू की। टेन परसेंट इंटरव्यू का था, वहाँ भ्रष्टाचार की पूरी गुंजाइश रहती है, ये लगातार कमेंट में आप लोगों ने बताया भी है, ठीक है। तो इस बार टीजीटी में इंटरव्यू खत्म कर रहे हैं, तो आपका दस परसेंट तो वेटेज खत्म किया है इंटरव्यू का, यानी कि इंटरव्यू खत्म किया है, और पाँच परसेंट आपके ये जो अदर एक्टिविटीज थी पी पीएचडी या एमएड, इनका खत्म कर दिया। तो कुल मिला के अब स्थिति क्या रहने वाली है कि आपको हंड्रेड परसेंट जो मार्किंग करने वाली है वो होगी आपके रिटन एग्जाम में से। तो आपको एग्जाम की तैयारी बेस्ट तरीके से करनी है, क्योंकि पंद्रह परसेंट बहुत होता है किसी भी एग्जाम में सिलेक्शन के लिए। तो ये पंद्रह परसेंट भी अब आपको थ्रू एग्जाम ही निकालना है। तो कुल मिला के पार्शलिटी खत्म होने की संभावना बहुत अच्छी हो जाएगी टीजीटी में, ये स्थिति है। पीजीटी में भाई आपका इंटरव्यू है, पीजीटी में सिस्टम वही रहने वाला है जो दो हज़ार सोलह में था। इसके लिए आपको रेलिवेंट सब्जेक्ट में पीजी किया हुआ होना जरूरी है, ठीक है। टेट को लेकर के चाहे टीजीटी हो चाहे पीजीटी हो, लास्ट टाइम भी कहीं भी कोई गाइडलाइन नहीं थी और इस बार भी कहीं कोई गाइडलाइन नहीं है। लिंक मैंने दिया है, उसको आप जब पढ़ोगे तो आप देख लेना, टेट के लिए कहीं कोई अनिवार्यता नहीं दी गई है, ठीक है। तो इस बार क्या रहेगा क्या नहीं रहेगा वो इस बार पता लगेगा। लास्ट बार तो इसकी अनिवार्यता नहीं थी, कहीं भी किसी भी उसके नोटिफिकेशन में नहीं लिखा हुआ, ठीक। फिर भी हो सकता है मिसिंग हो तो एक बार आप उसको देख जरूर लेना। मैं सजेस्ट आपको यही करूंगा कि अगर आप टेट हैं तो बहुत अच्छा, क्योंकि सरकार योग्यताओं में बदलाव कर सकती है और ये सरकार का पूरा हक है, इस मामले में कोर्ट भी कुछ नहीं कर सकता। इसलिए अगर आप टेट पास हैं यूपी में या सी टेट पास हैं तो आपके लिए बहुत बेनिफिट रहने वाला है, ठीक। नहीं है तो कोई बात नहीं, क्योंकि लास्ट टाइम ऐसी अनिवार्यता नहीं थी और इस टाइम भी कुछ कह नहीं सकते। तो ये तो हुआ आपकी योग्यता को लेकर के कि बीएड तो आपका होना जरूरी है। बीएड हो आप, डीएलएड हो आप, एलटी हो आप, या फिर एक कोर्स और होता है इस तरीके का ही, तो वो मतलब कुल मिला के इसके इक्विवेलेंट जो कोर्स होते हैं बीएड यानी कि एजुकेशन में आपका ग्रेजुएशन होना जरूरी है, या एजुकेशन में डिग्री डिप्लोमा आपका कोई ना कोई होना जरूरी है। ये चीज़ आपको क्लियर करना बेसिक रूप से आपको बता देता हूँ, ये था। तो फीस देख लेते हैं। लास्ट टाइम फीस थी जो जनरल की और ओबीसी की वो छः सौ पच्चीस रुपये थी, और एससी की जो थी वो थी आपके तीन सौ पंद्रह रुपये, और एसटी की जो थी वो थी एक सौ पचहत्तर रुपये। फीस आगे पीछे हो सकती है क्योंकि फीस को लेकर कोई इशू कभी भी नहीं होता। फॉर्म जब भरना होता है तो हम लोग उसको भरते हैं और उसमें कोई मिसिंग नहीं करते। ये चीज़ थी। अब एक गलती मत करना कभी भी, आपको बता देता हूँ, लास्ट टाइम भी और ये जो उनहत्तर हज़ार भर्ती थी इसमें भी आपने देखा होगा जिन लोगों ने फॉर्म में गलती कर दी थी भरने में, चाहे वो मार्क्स में गलती कर दी उन्होंने, चाहे वो डेट ऑफ बर्थ में गलती कर दी उन्होंने, चाहे वो मदर फादर के नेम में गलती कर दी, चाहे अपने सरनेम में गलती कर दी, तो भाई सुधार का मौका इस बार भी काफ़ी ज़्यादा विवादित रहा और सुधार का मौका नहीं दिया और काफ़ी सारे लोग बाहर हो गए हैं सिलेक्शन होने के बाद भी। ऐसी गलती नहीं करनी है फॉर्म में।
लास्ट टाइम भी सुधार में मौका नहीं दिया गया था, इस बार भी मौका नहीं दिया जाएगा, ये बात आपको क्लियर कर देता हूँ। लास्ट टाइम की विज्ञप्ति में साफ साफ लिखा हुआ है 2016 की में कि फॉर्म सोच समझ के भरे, सुधार का मौका नहीं मिलेगा। तो ये गलती अगर आप करेंगे तो बहुत बड़ी कीमत चुका सकते हैं और बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट हो सकता है। मान लीजिए आप एज लिमिट में इस तरीके से आ रहे हैं कि आप केवल लास्ट टाइम फॉर्म भर सकते हैं और वहां आप अगर फॉर्म भरने में गलती कर देते हैं तो समझ लीजिए कितना बड़ा टर्निंग पॉइंट आपकी लाइफ का आ जाता है। एज लिमिट की बात करते हैं तो लास्ट टाइम भी 21 साल मिनिमम एज लिमिट दे रखी थी, मैक्सिमम एज एज लिमिट कहीं नजर नहीं आई, केवल एक जगह नजर आई थी 60 साल। तो 60 साल मैक्सिमम एज लिमिट का कोई सेंस हासिल नहीं होता, ये केवल एक न्यू सेंस वाली बात है। तो मिनिमम एज लिमिट 21 साल है और मैक्सिमम एज लिमिट इसमें अभी कुछ डिक्लेयर नहीं है, तो 40 साल तो मैक्सिमम रहेगी रहेगी, इससे ऊपर भी रह सकती है, ठीक है। तो ये क्योंकि ये भर्ती कुछ अलग तरीके की है, तो टीजीटी पीजीटी में ये एज लिमिट रहेगी आपकी 21 साल मिनिमम। तो इसके बाद क्या आप हो तो आप भर सकते हैं, इसमें कोई ज़्यादा दिमाग लगाने की बात है नहीं, ठीक है। तो सब्जेक्ट मैंने आपको बता दिए थे, 22 तो थे आपके टीजीटी में और 26 थे आपके पीजीटी में। योग्यता आपकी बीएड हो, आपके एलटी हो, वीटी हो, शिक्षा शास्त्री हो, ये सब शिक्षा शास्त्री संस्कृत वालों के लिए चाहिए तो उनके लिए भी जरूरी है। तो ये चीज़ थी। अब एक इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आप मान लीजिए कि यूपी से आपने बीटीसी किया है, बीटीसी कर रहे हैं, तो आपके और 2018 के फर्स्ट और थर्ड सेम के एग्जाम का जो एडमिट कार्ड है वो भी अब डाउनलोड होने शुरू हो गए हैं। अब मैंने लिंक दिया वीडियो डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से भी ले सकते हैं। तो ये चीज़ थी। अब इसमें जो दो चेंज है टीजीटी पीजीटी में वो मैं आपको बता देता हूँ कि टीजीटी में आपका इंटरव्यू नहीं है, पहली बात तो ये है। पीजीटी में आपका इंटरव्यू है, दूसरी बात ये है, ये बात आपको ध्यान रखना है। और वेटेज आपका पीजीटी में खत्म कर दिया गया है, ये भी आपको ध्यान रखनी है। दो बड़े चेंजेस हैं, बाकी चेंजेस जब आएंगे जब देखेंगे, क्योंकि अभी फॉर्म इसके निकलेंगे इस वीक या नेक्स्ट वीक जैसा भी होगा वो देखना पड़ेगा। अब एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर आप संस्कृत की तैयारी कर रहे हैं तो सारे के सारे वीडियोस आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, लिंक मैंने दिया हुआ है। यहाँ आप देख सकते हैं कि सारे के सारे वीडियो मैंने संस्कृत सब्जेक्ट के अपलोड किए हुए हैं, आपके संस्कृत ग्रामर के और लिटरेचर के भी, ठीक है। तो ये आपको मिल जाएंगे, कोई इसमें प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। आप संस्कृत तैयारी करना चाहें तो इस चैनल पर कर सकते हैं। मनोविज्ञान के वीडियो अपलोड हैं और बाल विज्ञान और शिक्षा शास्त्र उसके वीडियो अपलोड हैं, संस्कृत सब्जेक्ट के तो हैं ही, तो ये सारे के सारे आपको मिल जाएंगे। वीडियो को रोकें, उनसे नोट्स बनाएं, आपको बेनिफिट होने वाला है। तीस क्वेश्चन आपके आते हैं, जिसमें से आप यूं मानिए कि सी टेट की बात कर रहा हूँ, सी टेट या रीट की, तो तीस क्वेश्चन आते हैं जिसमें से आपको अट्ठाईस उनतीस क्वेश्चन बड़े आराम से यहाँ से मिल जाएंगे, तो प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब बात कर लेते हैं सी टेट की भी। इसी वीडियो में बता देता हूँ आपको कि सी टेट की एग्जाम डेट अभी नहीं आई है। ऑफिशियल वेबसाइट लगातार चेक करते रहें, क्योंकि मैं भी चेक करता रहता हूँ और मेरा चेक करने का रीजन है आपको बताना। आपका चेक करने का रीजन क्या होना चाहिए कि एग्जाम आपका कब है, इसलिए केवल एक मिनट आप चेक करें और फिर अपनी पढ़ाई में लग जाएं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ थी टीजीटी की पीजीटी के बारे में आपको बताने के लिए, मुझे लगा कि आपसे शेयर करनी चाहिए। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर कर देना, चैनल पसंद आया तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देंगे आप तो वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, ऐसे किसी यूजफुल वीडियो में फिर मिलूंगा, तब तक के लिए नमस्कार।